26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका विहार एवं जारखंड के चातरों के बीच विश्वस्निय संस्थान गोल खवर आ रही है उससे कई गुना ज्यादा लोग जहरीली सराब के जद में आएं तो बड़े पैमाने पर हो गई है इसलिए सरकार के लोग भी इसको नहीं छुपा सकते थे इंस्पेक्टर अपने कार में एक सो कुछ लिटर सराब लेकर घूम रहे थे जब जाच की गई पकड़े गया तो बोले हम अपने विवा साधी विवा फंक्शन में ले जा रहे थे अधिकारी जो चाह रहे हैं अधिकारी को तो जंता के अदालत में नहीं जाना है इसलिए व अपना खाजाना भरने में लगे हैं और राज का हर तरह का बीधी विवस्था से संबंधित हो तब आप देख रहे हैं रोज हट्या लूट बलतकार हो रहे होम डिलेवरी हो रहा ह नमस्कार नीच पॉर नेशन देखने हैं आप मैं हूँ आपके साथ धीरत सिंग छपड़ा और सीवान में जहरिली शराब के कारण तीस से अधिक लोगों की मौत हो गई है हमारे साथ है भीहर सरकार में पुर्व मंत्री और आरजएडी विधायक इसराइल मंसुरी साहब सर कैसे देखते जो घबड़े आ रही हैं जिस तरह की घटना हुई जहरिली शराब की करण तीस से अधिक लोगों की मौत होई क्या कहेंगे बलतों देखिए तीस ही नहीं यह तो परसासन के दोड़ा पुष्टी की गई है लेकिन जो ख़वर आ रही है उससे कई गुना ज्या जदा लोग जहरिली सराब के जद में आएं तो बड़े पैमाने पर हो गई है इसलिए सरकार के लोग भी इसको नहीं चुपा सकते थे लेकिन सच्चा यही है कि अमूमन सभी जगों पे एकके दुख्ये पूरे बिहार में हमेशा जहरिली सराब से मौत हुआ करती है और दर परतिनिदी है जनता के बीच हो रहते हैं गाओं को वही में गूमते रहते हैं हम लोगों को एडिया है यानि कि सराब का जो बंदी का जो कार्शकरम है हम किसी पर आरोप नहीं लगाते हैं सराब बंदी नसामुक्त बिहार हो समाज हो अच्छी बात है लेकिन सरकार का इकव लेकिन बिहार में सराबंदी सफल नहीं हुई अवैद हजारो करूर का काम हो रहा है लोग सराब पी रहे हैं होम धिलेवरी हो रहा है उनके भी दल के चाहे इंडिये के तमाम निताओं के दोरा लगातार बोली जा रही है जितना माजी भी बोले हैं संजैजासवाल जी भी जगर नरधर सिगरिवाल जी का भी कहने का तत्व हम कल सुन रहे थे और ऐसे लोग तमाम लोग हमेशा बोलते रहते हैं कि सराब बंदी बिफल है तो क्या कारान है इसका मतलब है कि अधिकारी अभी हम देख रहे थे कि न्यूज में एक पुलिस सव इंस्पेक्टर अपने क बिफार में एक सो कुछ लिटर सराब लेकर भूम रहे थे जब जांच की गई पकड़े गया तो बोले हम अपने विवाह साधी विवाह फंक्सन में ले जा रहे थे तो बरदी धारी लोग सराब बिचवाते हैं बिहार में लेकिन बिनमना इस बात का है अधिकारियों पर कर करवाई कर दिये जाते हैं और खाना पूर्ती कर दी जाती है मानिनिये मुखमंत्री जी का इकवाल जो है अधिकारियों पर नहीं चल रहा है अधिकारी पर करवाई करने से क्यों डरते हैं यह जनता को बूलना चाहिए आप कहा रहे हैं कई एंडिये नेता भी जिक्र कर रह बिहार की एक एक जनता इस बात को समझ चुकी है जान नहीं है अधिकारी जो चाह रहे हैं अधिकारी को तो जनता के अदालत में नहीं जाना है इसलिए वह अपना ख़जाना भरने में लगे हैं और राज का हर तरह का बीधी व्यवस्था से संबन्धित हो तब आप देख रह है रोज हट्या लूट बलतकार हो रहे होम डिलेवरी हो रहा है और किसी भी अस्तर पर बिहार में परसासन नाम की कोई चीज नहीं दिखाई देती है क्या लगता है कि परशांत की सोरुन का कहना के शराब बंदी जो है पूरी तरह से फेल है सराब को ही बिहार में खोल देन हमलों के निता दर्नियत हैस्वी परसादय दब युवा है युवा नितुर्ट्व है बिहार के लोगों ने 2020 में भी उन पर भरोसा जताने के काम किया है और आने वाले समय में निस्तित तोर पर समाज हित में बड़े फैसलों होंगे और जितने भी आप देख रहे हैं भरस् पर साही चरम सीमय पर हो गया है किसी जन परतिनिदी को कोई सुनने वाला नहीं है और लगतार लूट हत्ताय बलतकार हो रही है तो कहीं ने कहीं राजा का इकवाल खतम होगा है जिस दिन युवा कि नितुर्ट तेस्वी पर साध्यादव आने वाले समय में बिहार के मुख समाज से उठी जाए ताकि सराव नसा समाज का नुकसान करता है हम लोग नहीं है हम लोग भी चाहते है कि नसा मुक्त समाज हो लेकिन उसके लिए इकवाल चाहिए उसके लिए नतुर्ट कैसा है इस पर बहुत बड़ा निर्भर करता है इसलिए हम लोग तो नसा मुक्त समा में निश्चित तोर पर कुछ अच्छा ही होगा बहुत बहुत धन्यवाद यह बिहार सरकार में पुर्व मंत्री और आर्जेडी विधायक इस्राइल मंसुरी दिलिस नीच पूर नेशन क्लिमें दिरत समु